Welcome to my YouTube channel Educo Classes. My name is Manish और आप देख रहे हैं Educo Classes को। सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत thank you मेरे चैनल के साथ जुड़ने के लिए। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपकी प्रिपरेशन और भी अच्छी डायरेक्शन में मूव हो। तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो है आपका concept of core curriculum, hidden curriculum और spiral curriculum. Lecture number 11 है Knowledge and Curriculum का। जी हाँ दोस्तों, आज लेक्चर नंबर 11 को डिस्कस करने वाला हूँ आप लोगों के साथ में। इससे पहले मैंने लेक्चर नंबर 10 तक आपको डिस्कस कर चुका हूँ Knowledge and Curriculum का, जिसमें मैंने नॉलेज क्या होता है, करिकुलम क्या होता है, इस सारे का वीडियो मैंने बना दिया है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और वहाँ से इन सारे वीडियो को आप देख लीजिए। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सारे दोस्तों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए जो B.Ed, D.EL.ED, DIET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं और नोट्स यहाँ पर मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। चाहे कोई भी University से आप B.Ed कर रहे हो, D.EL.ED कर रहे हो या DIET कर रहे हो या D.EL.ED कर रहे हो, ठीक है ना। इन सारे चीज़ों के लिए आपको आपको ये नोट्स, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। बने रहे मेरे साथ और देखते रहे अंत तक वीडियो, ताकि आप पता चले कि कंसेप्ट Core Curriculum क्या है, Hidden Curriculum क्या है, Spiral Curriculum क्या है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि शेयरिंग is caring. तो बिना डिले के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि करिकुलम क्या है। करिकुलम जो होती है वो आपका academic, physical, emotional, external, overall development पर फोकस किया जाता है। बच्चे की ओवरऑल डेवलपमेंट पर फोकस करने की पॉइंट ऑफ व्यू से उसे एक करिकुलम बनाया जाता है, जिसे पाठ्यक्रम कहा जाता है। हिंदी में क्या कहा जाता है? पाठ्यक्रम। तो पाठ्यक्रम जो होता है इनसाइड द स्कूल और आउटसाइड द स्कूल, उन सारे चीज़ों को इस करिकुलम में इंक्लूड किया जाता है और रखा जाता है। यहाँ हम बात करेंगे Core Curriculum. तो Core Curriculum जो होता है सेट किया जाता है स्कूल और कॉलेज के बेस पर, जिसमें इम्पॉर्टेंट जो होते हैं सब्जेक्ट को डाला जाता है, ठीक है, जैसे कि social science, geography, biology, history और साथ ही साथ इन नॉलेज, स्किल और वैल्यू को डाला जाता है Core Curriculum में, ठीक है। और साथ ही साथ जो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स होते हैं, fine arts, home economics, language, music, इन सारे को भी इंक्लूड की जाती है। Core Curriculum में आपका कंपलसरी और ऑप्शनल सब्जेक्ट को भी क्या किया जाता है, इंक्लूड किया जाता है और उसको कहते हैं Core Curriculum. अब इसको तैयार किया जाता है, मैंने आपको बताया कहाँ सेट किया जाता है, स्कूल्स या कॉलेज, है ना, या फिर course in subject, college course in subject, ये सारे चीज जगह पर आपको आपके कॉलेज या आपके स्कूल के अकॉर्डिंग आपका तैयार किया जाता है। तो इसमें क्या क्या होता है, Core Curriculum में आपका सब्जेक्ट डाला जाता है, ऑप्शनल और कंपलसरी सब्जेक्ट को मिलाकर एक करिकुलम तैयार किया जाता है जिसे Core Curriculum कहते हैं, ठीक है। अभी Core Curriculum का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, तो Core Curriculum जो होता है आपका एम्फेसाइज मतलब जोर देता है डिस्कशन बेस पर, डिस्कशन को जोर देता है, मतलब डिस्कशन, ग्रुप प्रॉब्लम सॉल्विंग को एम्फेसाइज करता है, प्रभावित करता है। एम्फेसाइज का मतलब होता है प्रभावित करना, ठीक है ना। Learning is not restricted to the classroom. Core curriculum जो होता है इसका कैरेक्टरिस्टिक्स है कि आपका लर्निंग मतलब सीखना कोई ज़रूरी नहीं है कि क्लासरूम में ही सीखा जाए, ये रिस्ट्रिक्टेड नहीं है कि आप क्लासरूम में ही बैठकर सीखो, ठीक है ना। Course form a coherent whole integrated either through discipline, themes, content और कॉम्बिनेशन ऑफ these. यानी कह रहा है कोर्स जो होता है आपका होल इंटीग्रेटेड, एकीकरण, या तो वो डिसिप्लिन कह सकते हैं आप कि Core Curriculum जो होते हैं वो आपका होल डेवलपमेंट पर फोकस की जाती है, इसीलिए वो उसका जो कोर्स होते हैं ओवरऑल डेवलपमेंट को देखते हुए उसकी जो डिसिप्लिन, थीम और जो सारे चीज़ें फॉर्म किया जाता है सिलेबस, उन सारे चीज़ें ओवरऑल डेवलपमेंट को देखते हुए बनाया जाता है, ठीक है। ओवरऑल डेवलपमेंट करने के लिए बच्चे को सिर्फ और सिर्फ बुक से पढ़ाना उचित नहीं होता है, इसीलिए बुक की कंटेंट को साथ साथ एक्सटर्नल ऑप्शनल चीज़ों को, एक्स्ट्रा चीज़ों को भी इसमें इंक्लूड की जाती है, जैसे म्यूजिक, डांस, फाइन आर्ट्स, ये सारे चीज़ों को भी कोर्स को, सब्जेक्ट को ऑप्शनल के रूप में उसे तैयार किया जाता है ताकि बच्चे का जो डेवलपमेंट हो और ज़्यादा अच्छे से हो और ज़्यादा एम्फेसाइज करे उसकी डेवलपमेंट में, ठीक है ना। Core Curriculum का आप यूटिलाइज कर सकते हो, utilize the problem of personal और सोशल डेवलपमेंट। पर्सनल डेवलपमेंट और सोशल डेवलपमेंट को इसमें डेवलप करने में आप क्या कर सकते हो, Core Curriculum हेल्प करता है। Core Curriculum इसीलिए बनाया जाता है ताकि आपके पास जो जो भी समस्या है, जो जो भी प्रॉब्लम्स आए, उस प्रॉब्लम्स को आप क्या कर सको, सॉर्ट आउट कर सको, आप उसे निपटा सको, आप टेंशन में ना हो, आप मतलब कह सकते हो कि आप अच्छे से प्रॉब्लम को सॉल्व करने में आपके पास कैपेबिलिटी आए, ठीक है ना। ये Core Curriculum जो है ना, it's encourage the use of the problem solving technique, यानी और फेस एंड सॉल्व प्रॉब्लम। जो प्रॉब्लम्स आती है उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपके पास एक टेक्निक होनी चाहिए, आपके पास आ, आपके पास एक, आपको इंकरेज किया जाता है कि आप उससे घबराओ ना है, आप उससे उसका सामना करो, फेस टू फेस उससे सामना करो, इसलिए उसे इंकरेज किया जाता है, प्रोत्साहन दिया जाता है। Core Curriculum इसीलिए बनाया जाता है, ठीक है ना। ये सोशल कॉम्पिटेंसी को डेवलप करने में हेल्प करता है। जितने भी सोसाइटी से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती है, लाइक आपका जो मीटिंग सोसाइटी में जो जिस तरह से डेवलपमेंट वैल्यू, तो उन सारे चीज़ों को बच्चों में डेवलप करने के लिए Core Curriculum में ये सारे चीज़ों को इंक्लूड की जाती है, ठीक है। अब हम बात करेंगे Hidden Curriculum क्या होता है, ठीक है ना। तो Hidden Curriculum जो दिया गया था फिलिप डब्ल्यू जैक्सन के द्वारा, ये आपका आ, आ, मतलब एट्रीब्यूट थे, इन्होंने इसका इंट्रोड्यूस करवाया था, फिलिप डब्ल्यू जैक्सन, ठीक है ना। Hidden Curriculum में हम देखते हैं कि इसका मीनिंग पहले देख लेते हैं क्या है। हिडन, हिडन का मतलब ही होता है छुपी हुई, एक ऐसा पाठ्यक्रम जो छुपा हुआ होता है। छुपा हुआ का मतलब ऐसा नहीं है कि आप घर के अंदर रूम के अंदर बंद किया, मतलब इसमें कुछ पॉइंट्स होते हैं जो छुपी हुई सेंस में होता है। जैसे कि आप बात करते हैं कि hidden concept describe of an unarticulated, ये क्या होता है, अनआर्टिकुलेटेड और अनएक्नॉलेज्ड थिंग्स होते हैं, ठीक है ना। Students are taught in school, students को कहाँ पढ़ाया जाता है, स्कूल्स में, and that may affect their learning experience. और ये क्या होता है कि उसके जो लर्निंग एक्सपीरियंस होता है उसको अफेक्ट करता है। जैसे कि इसमें Hidden Curriculum में क्या क्या इंक्लूड किया जाता है, जैसे कि बिहेवियर, स्टूडेंट्स के बिहेवियर को आपका उसको ध्यान में रखते हुए क्या चेंजेज आ रहा है स्टूडेंट्स के बिहेवियर में, क्या उसकी पर्सपेक्टिव्स है, एटीट्यूड स्टूडेंट्स का, इन सारे चीज़ों को देखते हुए ध्यान में रखते हुए करिकुलम को बनाया जाता है। I repeat कि इसमें Hidden Curriculum में बिहेवियर्स, पर्सपेक्टिव और एट्रीब्यूट, ये सारे चीज़ें स्टूडेंट्स का क्या किया जाता है, पिकअप किया जाता है और देखा जाता है और उस हिसाब से उस करिकुलम को बनाया जाता है, फॉर्म किया जाता है, ठीक है ना। This contrast with the formal curriculum such as a course and activity and the students participation. Hidden curriculum जो होता है आपका कह सकते हैं the lesson that are taught informally usually unintentionally in school system. तो इसमें आप कह सकते हैं बच्चे को जो पढ़ाया जाता है इनफॉर्मली और, और साथ ही साथ usually unintentionally in school system, ठीक है ना। स्कूल सिस्टम में जो आ, कह सकते हो कि फॉर्मली इनफॉर्मली जो भी एटीट्यूड होता है, जो भी पर्सपेक्टिव होता है, जो भी बिहेवियर्स होता है स्टूडेंट्स से रिलेटेड स्टूडेंट्स का, उसको ध्यान में रखते हुए Hidden Curriculum को बनाया जाता है। इसको और देखते हैं कि क्या, तो Hidden Curriculum किसको रेफर करता है, अनरिटेन को रेफर करता है, अनऑफिशियल को रेफर करता है, अनइंटेंड लेसन को रेफर करता है, वैल्यू को रेफर करता है, नॉर्म्स, बिलीफ, पर्सपेक्टिव, इस सारे बच्चे सीखते हैं। कहाँ सीखते हैं? क्लासरूम में। मतलब जिसको कह सकते हैं कि आ, लिखा हुआ नहीं रहता है बुक में, Hidden Curriculum लिखा हुआ नहीं रहता, लेकिन वैसा एक इन्वायरमेंट क्रिएट किया जाता है, है ना। आ, बच्चे एक आ, सीखते हैं सारे कुछ वैल्यू, पर्सपेक्टिव, बिलीफ, चीज़ों के बारे में। तो ये सारी चीज़ें, सोशल इन्वायरमेंट, ये सारे चीज़ें स्कूल में क्लास में सीखते हैं बच्चे। तो इस प्रकार का जो करिकुलम्स होते हैं उसे Hidden Curriculum कहते हैं। मतलब जो दिखता नहीं है, जो मतलब कह सकते हैं बुक्स में मेंशन नहीं रहता है, उसको एक हिडन टाइप से बताया जाता है, ठीक है ना। Students learn from opinion, student learn to from opinion and idea. Student जो होता है कहाँ से सीखते हैं? ओपिनियन से, और कहाँ से सीखते हैं? आइडिया से, अबाउट their environment. और ये सभी सारे इन्वायरमेंट के द्वारा और क्लासमेट, क्लासमेट क्लास में बैठ बैठे हुए तो क्लासमेट में कौन कौन से होते हैं? क्लास में बैठे हो तो क्लासमेट होंगे, टीचर्स होंगे और हमारा इन्वायरमेंट होता है। ये सारी चीज़ें हम वहीं से सीखते हैं। तो ये सारे Hidden Curriculum में आ जाते हैं। Hidden Curriculum जो होता है डिस्क्राइब करता है as a hidden because it is usually unknowledged या अनएग्जामिन्ड। ये एग्जामिन्ड नहीं होता है, ठीक है ना, ये मतलब प्रूफ किया हुआ नहीं होता है और ये अननॉलेजेबल होता है by students, educator and the wider community. Wider community जो अगल बगल स्टूडेंट्स के होते हैं उसको बोला गया है, ठीक है। जैसे कि आप एग्जाम्पल से देख लो आप कि children learn appropriate way to act at school, और दूसरा तो may pick upon the fact that year in test scores and what really matters. चलो ये सारे चीज़ें थे आपका Hidden Curriculum का। अब हम बोलते हैं, देखते हैं Spiral Curriculum क्या होता है, ठीक है। Spiral, spiral word means repeated. Spiral का मतलब ही होता है रिपीटेड लर्निंग, एक ऐसी लर्निंग, एक ऐसी सीखने की अधिगम जो रिपीटेड हो रहा है। लर्निंग का हिंदी वर्ड होता है अधिगम, जो बार बार रिपीट किया जा रहा है। स्टूडेंट्स रिविजिट अ टॉपिक या थीम सब्जेक्ट सेवरल टाइम। किसी भी टॉपिक को, किसी भी थीम को, किसी भी सब्जेक्ट को अगर बार बार विजिट किया जाता है, बार बार पढ़ा जाता है, उस प्रकार के करिकुलम को क्या कहा जाता है? आपका Spiral Curriculum, ठीक है ना। अपने स्कूल कैरियर में जो सब्जेक्ट, जो टॉपिक आप बार बार पढ़ते हो उसको क्या कहा जाता है? Spiral curriculum. जैसे कि आप बात करते हैं कि फोर्स, आप फोर्स पढ़े हो क्लास अगर सिक्स में पढ़े हो फोर्स, तो उसको सेवन में भी पढ़ोगे, एट में भी पढ़ोगे। हाँ, उसमें कंटेंट इसमें सिक्स वाले क्लास में थोड़ा कम होगा कंपेयर टू सेवन, सेवन में कम होगा कंपेयर टू एट, एट में कम होगा कंपेयर टू नाइन, लेकिन रिपीट तो हो रहा है ना टॉपिक, ये चैप्टर तो रिपीट हो रहा है ना। इसलिए इस, इस प्रकार के जो करिकुलम टॉपिक को शामिल किया जाता है, इस प्रकार के थीम या सब्जेक्ट को शामिल किया जाता है, अब बार बार उस चीज़ों को हमें पढ़ना पड़ता है, तो इस प्रकार के करिकुलम को Spiral Curriculum कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Spiral curriculum, ठीक है। New learning has a relationship with old learning. जो नया कुछ हम सीखते हैं, नया अधिगम जो होता है वो पुराने अधिगम से ही लाया जाता है, उससे कोरिलेट होता है, ठीक है ना, और नए एक नया फॉर्म बनाया जाता है, ठीक है ना। यानी कहने का मतलब ये है कि पहले जो कुछ सीख लिए, नए सीखने वाले में वो पहले वाला क्या करता है, हेल्प करता है, ठीक है ना। तो यानी ये पहले वाले का बेस रखकर नया कुछ क्या किया जाता है, बनाया जाता है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा है सारा कुछ। Dividing the content of lesson into small unit, जो कंटेंट होते हैं उसको छोटे छोटे यूनिट में बांट दिया जाता है अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट्स एज। जैसे मान लेते हैं कि कोई भी चैप्टर ब्रॉड है तो उसको, जैसे डिसिप्लिन आप देखो ना, डिसिप्लिन, तो डिसिप्लिन जो होता है ये आपका डिसिप्लिन मतलब वो आज्ञाकारी वाला डिसिप्लिन है, ये डिसिप्लिन सब्जेक्ट है। तो डिसिप्लिन जब बड़े क्लासेस में जाते हैं तो डिसिप्लिन होता है, डेप्थ होते हैं सब्जेक्ट, डेप्थ टॉपिक होता है, ब्रॉड टॉपिक होता है, उसी को छोटे-छोटे चीज़ों में बांट कर कंटेंट बांट दिया जाता है, चैप्टर तैयार किया जाता है, लेसन तैयार किया जाता है, ठीक है, ताकि बच्चे आसानी से समझ जाए, उसकी मेंटल जो लेवल होता है उसके अकॉर्डिंग ये टॉपिक को तैयार किया जाता है। अब मान लेते हैं सिक्स क्लास का बच्चा ट्वेल्व क्लास के बच्चे के साथ आ, आ, मतलब थोड़ी कॉम्पीट कर सकता है, एक्सेप्शनल कुछ भी है लेकिन कॉम्पीट नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें उनके मेंटल लेवल, स्टूडेंट्स के एज के लेवल को देखते हुए उसको ये सारी चीज़ें टॉपिक को, कंटेंट को क्या किया जाता है, स्मॉल यूनिट्स में डिवाइड करके बनाया जाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार के करिकुलम को Spiral Curriculum कहते हैं, जो बार बार टॉपिक क्या होते हैं, रिपीट होते हैं। Learning take place from simple to complex. इसमें जो लर्निंग होता है, जो सीखने का जो करें, इसमें सिंपल टू कॉम्प्लेक्स, यानी पहले सिंपल से कॉम्प्लेक्स, जनरल टू स्पेसिफिक, इस तरीके से आपका लर्निंग होता है ये सब Spiral Curriculum में, ठीक है। रिपीटेशन से क्या होता है कि जो लर्निंग होता है ना, ये सब बिकेम मोर इफेक्टिव, वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव बन जाती है, ठीक है ना। Spiral approach is aimed enabling learner to strength the retention of learning and development of the above skill. इसका Spiral Curriculum बनाने के पीछे यही कारण है कि लर्नर्स की स्ट्रेंथ को मजबूत, लर्नर्स की स्किल्स को स्ट्रेंथ मजबूती देना और उसको रिटेंशन ऑफ लर्निंग, जो छोड़ते हैं रिटेंशन लर्निंग सीखने में उन्हें प्रेजेंटेशन मतलब सीख ज़्यादा वो स्किप ना कर दे, चीज़ों को छोड़ कर ना भागे, उनकी प्रेजेंटेशन, उनकी इंटरेस्ट को क्या करना, बढ़ाना, ठीक है ना। Development of the above skills. Bruner के अनुसार अगर देखा, discuss the idea of spiral curriculum, इन्होंने Spiral Curriculum, बर्नर ने अपने बुक में Spiral Curriculum को मेंशन किया है द प्रोसेस ऑफ एजुकेशन के नाम से। टॉपिक उन्होंने क्या डाला था, the process of education. प्याजे ने भी इस इस करिकुलम को मतलब Spiral Curriculum को भी सपोर्ट किया है, पियाजे ने भी सपोर्ट किया है, क्योंकि Spiral Curriculum जो होता है रिपीटेड कंटेंट होता है, रिपीटेड बार बार इस चीज़ों को रिपीटेड होता है, जिसके वजह से रिपीटेशन होने की वजह से बच्चे उसको ये बच्चे के लिए ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और लर्निंग को इफ़ेक्टिव बनाने के लिए ये Spiral Curriculum काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Spiral curriculum sets a low comprehension goals for each grade level as students gain mastery of the subject. पहले इसमें क्या होता है, गोल गोल्स छोटे लेवल पर लो कंप्रहेंशन गोल पर सेट किया जाता है, उसके बाद फिर बिग ईच ऐसे, तो और ये छोटे से फिर बड़े गोल की ओर स्टूडेंट्स क्या होता है, बढ़ता है, ताकि छोटे से बड़े की ओर अगर बढ़ेगा तब वो जाकर आ, मतलब स्टूडेंट अपने सब्जेक्ट में क्या हो सकता है, मास्टरी बन सकता है, मास्टरी अचीव कर सकता है, मतलब अच्छा कर सकता है, उस सब्जेक्ट पर उसकी पकड़ हो सकती है। इतना सिंपल लैंग्वेज में समझो कि छोटे से स्टार्ट करेगा, आप बड़े बड़े की ओर बढ़ेगा तो उस सब्जेक्ट पर उसकी अच्छी सी पकड़ हो जाएगी। तो ये आपका था Spiral Curriculum. तो आप आज के सेशन में आपने जाना Core Curriculum क्या था, Hidden Curriculum क्या था और Spiral Curriculum क्या था। अगर आपका इसका PDF चाहिए तो आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कीजिए, टेलीग्राम पर मैं आपको PDF दे दूंगा। और साथ ही साथ आपको अगर किसी प्रकार का कोई डाउट रह गया हो, कुछ कहना हो तो प्लीज़ फीडबैक दीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा। Have a good day.